Tu Pyar Hai Kisi Aur Ka Tujhe Chahta Koi Aur Hai, तू पसंद है किसी और की।
ओके दोस्तों, क्या आप भी कुछ इस तरह का sad song status video create करना चाहते हो? तो दोस्तों इस तरह का status video क्रिएट करने के लिए आपको दोस्तों काइनमास्टर ऐप का ज़रूरत पड़ेगा। और दोस्तों काइनमास्टर ऐप का लिंक मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अगर दोस्तों आप लोग मुझसे वीडियो क्रिएट करवाना चाहते हो तो दोस्तों मुझे कमेंट या Instagram पर मैसेज जरूर करना। तो दोस्तों सिंपली से आपको काइनमास्टर ऐप आपको डाउनलोड करके ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से क्रिएट में क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको नो टू स्लाइड में क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पर आपको फुल स्क्रीन करके फोटो ड्यूरेशन आपको करीब फोर सेकंड रखना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। उसके बाद आपको मीडिया ऑप्शन में जाके कम से कम दोस्तों आपको तीस से पैंतीस फोटो आपको ऐड करना है। दोस्तों आपको फ़ोटो ऐड करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से आ जाना है स्टार्टिंग पोजीशन में। आने के बाद दोस्तों आपको लेयर ऑप्शन में जाके मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करके आपको एक लिरिक्स वीडियो ऐड करना है। दोस्तों लिरिक्स वीडियो ऐड करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको चले जाना है दोस्तों मीडिया ऑप्शन में और जाके आपको एक ब्लैक बैकग्राउंड ऐड करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ब्लैक बैकग्राउंड का लेंथ दोस्तों आपको लगभग आपको सिक्स पॉइंट थ्री सेकंड तक आपको रखना है। उसके बाद दोस्तों आपको लिरिक्स वीडियो में थोड़ा प्रेस करके आपको ले आना है स्टार्टिंग पोजीशन में। और दोस्तों आपको लिरिक्स वीडियो में एक बार क्लिक करके आपको स्प्लिट एंड प्ले हट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों पहले वाला जो पार्ट है इसको आपको कुछ इस तरह से थोड़ा जूम करना है और नीचे मिलेगा दोस्तों ब्लेंडिंग ऑप्शन और जाके आपको दोस्तों सिंपली से स्क्रीन करना है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, थोड़ा आगे आना है। आगे आने के बाद दोस्तों देखना लिरिक्स वीडियो का रेड कलर कहाँ से दोस्तों एंड हो रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं वीडियो को थोड़ा आगे ले जाता हूँ। दोस्तों यहाँ पर आपको रेड कलर का दोस्तों यहाँ पर आपको यहाँ से एंड हो रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, आपको कुछ इस पोजीशन में दोस्तों आपको आ जाना है। आ जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, फोटो में क्लिक करके आपको दोस्तों राइट साइड कुछ इस तरह से कट करना है। उसके बाद दोस्तों फिर से आपको आगे आना है। आगे आने के बाद दोस्तों रेड कलर से दोस्तों यहाँ से चेंज हो रहा है। दोस्तों आपको उसी तरह दोस्तों आपको फोटो में क्लिक करना है, कैंची वाला ऑप्शन में जाके राइट साइड आपको कट करना है। इसी तरह दोस्तों आपका जितना फोटो है दोस्तों आपको कलर मैच के हिसाब से आपको फोटो का लेंथ आपको दोस्तों कुछ इस तरह से आपको कट करना है। तो दोस्तों मैं फटाफट से सभी फ़ोटो का लेंथ कट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों मैं आप सभी को दिखाता हूँ। तो दोस्तों सभी फ़ोटो का लेंथ कट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको आ जाना है दोस्तों और फर्स्ट फ़ोटो की तरफ और आपको कुछ इस तरह से थोड़ा जूम करना है। जूम करने के बाद दोस्तों पहले वाला फ़ोटो में क्लिक करना है। क्लिक ग्राफिक में जाके आपको दोस्तों in animation click graphic add करना है, जो कि दोस्तों आपका जितना दोस्तों बड़ा फोटो है दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, जितना दोस्तों बड़ा फोटो है आपको इन एनिमेशन में आके आपको दोस्तों थर्टी थ्री सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट फोटो में क्लिक करके आपको दोस्तों सिलेक्ट करना है दोस्तों फोर्टी फोर को।
तो दोस्तों यहाँ पर इन एनिमेशन में आके मैं फोर्टी फोर को सिलेक्ट कर लेता हूँ। फोर्टी फोर सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों जो नेक्स्ट फोटो छोटा है दोस्तों आपको इन एनिमेशन में आने के बाद दोस्तों आपको सिलेक्ट करना है दोस्तों वन नंबर को। दोस्तों जो बड़ा फोटो है आपको सिलेक्ट करना है थर्टी थ्री और जो छोटा फोटो है दोस्तों आपको सिलेक्ट करना है वन नंबर को। तो दोस्तों यहाँ पर मैं सभी फोटो में कुछ इस तरह से मैं क्लिक ग्राफिक ऐड कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों मैं आप सभी को दिखाता हूँ। तो दोस्तों मैं करीब सभी फ़ोटो में दोस्तों ये वाला क्लिक ग्राफिक जो है मैं ऐड कर लिया हूँ। और दोस्तों आपको ये वाला क्लिक ग्राफिक ऐड करने के बाद दोस्तों आपको आ जाना है दोस्तों फर्स्ट फोटो में। दोस्तों आने के बाद दोस्तों आपको लेयर ऑप्शन में जाके मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करके आपको दोस्तों एक ब्लैक शेडो ऐड करना है। दोस्तों ब्लैक शेडो ऐड करने के बाद दोस्तों आपको कुछ इस तरह से थोड़ा जूम करना है और आपको दोस्तों करीब इस पोजीशन में करीब आपको बैठना है। बैठने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सेकंड वाला पार्ट में क्लिक करके इसका आपको एक डुप्लीकेट ले लेना है। डुप्लीकेट लेने के बाद दोस्तों पहला वाला आपको डिलीट करना है और डुप्लीकेट लिरिक्स में क्लिक करके आपको ब्लेंडिंग ऑप्शन में जाके आपको स्क्रीन करना है। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ इस पोजीशन में आपको थोड़ा जूम करके आपको बैठना है कुछ इस तरह से। इतना दूर कर लेने के बाद दोस्तों आपको ब्लैक शेडो का लेंथ आपको ले चल जाना है वीडियो का एंड तक। वीडियो के एंड तक ले आने के बाद आपको आ जाना है स्टार्टिंग पोजीशन में। आने के बाद दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, एक आपको पीएनजी बॉर्डर आपको ऐड करना पड़ेगा। सबसे पहले दोस्तों आपको एक पार्टिकल वीडियो लेना है। तो पार्टिकल वीडियो लेने के लिए लेयर ऑप्शन में सिलेक्ट करके आपको मीडिया ऑप्शन में जाना है। पार्टिकल वीडियो लेने के बाद इसको फिल स्क्रीन करना है, नीचे मिलेगा ब्लेंडिंग ऑप्शन, स्क्रीन कर लेना है। उसके बाद आपको स्टार्टिंग पोजीशन में आके लेयर ऑप्शन सेलेक्ट करके मीडिया ऑप्शन में जाना है और आपको पीएनजी बॉर्डर दोस्तों ऐड करना है। ऐड करने के बाद इसको फिल स्क्रीन करना है और इसको आपको ले चल जाना है वीडियो के एंड तक। एंड तक लेने के बाद दोस्तों मेरा वीडियो करीब एडिटिंग हो गया है, तो मैं आपको एक बार प्ले करके दिखाता हूँ किस तरह से दोस्तों वीडियो जो एडिटिंग हुआ है।
Tu Pyar Hai Kisi Aur Ka Tujhe Chahta Koi Aur Hai, तू पसंद है किसी और।
तो दोस्तों देख रहे हो मेरा वीडियो बहुत ही अच्छा ओपी तरह से जो एडिटिंग हो गया है। दोस्तों अगर आपको इस टाइप की वीडियो एडिटिंग करने में कोई भी आपको प्रॉब्लम हो रहा है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं एक न्यू इंटरेस्टिंग न्यू वीडियो के साथ। तो आज की वीडियो में इतना ही था।